दो हजार चौबीस इस साल कब लगेगा पहला सूरे ग्रहिन, जानिय तारीक, समय और भारत में दिखेगा या नहीं। सूरे ग्रहिन विशिश खगोलिय और धार्मिक महत्व रखता है। जानिये इस साल लग रहे पहले सूरे ग्रेहन को किस दिन और किंकिन क्षेत्रों से देखा जा सकेगा सूरे ग्रेहन दो हजार चौबीस सूरे ग्रेहन तब लगता है जब प्रित्वी, चंद्रमा और सूरे एक ही समय पर एक दुसरे के बीच से गुजरते है इस साल का पहला सूरे ग्रेहन पूर्न सूरे ग्रेहन होने वाला है पूर्न सूरे ग्रेहन तब लगता है जब चंद्रमा, सूरे और प्रित्वी बिल्कुल एक सीध में होते है इस ग्रहन के लगने पर सूरे पूरी तरह से ढख जाता है और धर्ती अंधकार में हो जाती है इस तरह का ग्रहन चार सालों में पहली बार लग रहा है और इस तरह का अगला सूरे ग्रहन साल दो हजार चवालीस में देखने को मिलेगा सूरे ग्रहिन की खगोली ही नहीं बलकी विशेश धार्मिक मानता भी होती है ऐसे में जानिये इस साल का पहला सूरे ग्रहिन किस दिन लगेगा किस समय लगेगा और संसार के किंकिन हिस्सों से देखा जा सकेगा साथ ही यह भी जानिये कि इसका सूतक काल माने होगा या नहीं साल दो हजार चौबीस का पहला सूरे ग्रहिन इस साल का पहला सूरे ग्रहिन आठ अप्रेल सुमवार के दिन लगेगा इस ग्रेहन का समय भारत के समयानुसार रात 9 बजकर 12 मिनट से सुबह अगले दिन 9 अप्रैल 2 बजकर 22 मिनट होगा यह पूर्ण सूर्य ग्रेहन होगा जिस चलते पूरी तरह अंधकार में नजर आएगा कहां कहां से दिखेगा यह ग्रेहन इस सूर्य ग्रेहन को कनाड़ा, मेक्सिको, युनाइटेड स्टेट्स, अरूबा, बर्मुडा, करेबियन नीधरलैंड्स, कोलंबिया, कोस्टारिका, क्यूबा, डोमिनिका, ग्रीनलैंड, आयर्लैंड, आइसलैंड, जमाइका, नौर्वे, पनामा, निकार्ग्वा, रूस, पोर्टो-रिको, सैंट-मार्टिन, स्पेन, दबहामास, युनाइटेड किंग्डम और वेनिजुएला समेच संसार के कुछ हिस्सों से देखा जा सकता है, क्या भारत में नजर आएगा यह ग्रेहन? इस सूर्य ग्रेहन को भारत से नहीं देखा जा सकेगा, हालांकि इंटरन स्पेनिट की सहायता से भारत के लोग इस ग्रेहन की लाइफ स्ट्रीमिंग देख सकते हैं. सूतक काल माने होगा या नहीं? धार्मिक मानेतानुसार सूतक काल को अशुप समय माना जाता है. ग्रेहन लगने से पहले सूतक काल शुरू हो जाता है, और ग्रेहन लगने के तक काल भी माने नहीं होगा आठ अप्रेल को सूर्य ग्रेहन पर छा जाएगा अंधेरा इन राजों के कई स्कूल रहेंगे बंद बढ़ते आप भी सावधानी दो हजार चौबीस आठ अप्रेल को लग रहा है पूर्न सूर्य ग्रेहन कुछ समय के लिए हो जाएगा पूरा अंधेरा इन एरिया के स्कूलों ने बंद करने का दिया नोटिस आठ अप्रेल दो हजार चौबीस चैतर मास की अमावस्या के दिन पूर्न सूर्य ग्रेहन पड़ेगा यह सूर्य ग्रेहन पचास सालों बाद लग रहा है बता दें कि जब दिन में सूर्य को चंद्रमा को कवर कर लेगा और दिन में अंधेरा चा जाएगा उस समय पूर्न सूर्य ग्रेहन होगा और करीब साथ मिनट के लिए सूर्य दिखाई नहीं देगा इस दोरान पूरी तरह से साथ मिनट तक ब्लैक आउट रहेगा आठ अपरेल को लगने वाले सूर्य ग्रेहन के दोरान अमेरिका के कई हिस्सों में अंधेरा चा जाएगा यही वजह है कि ग्रेहन और अंधेरा होने की वज़ा से सुरक्षा के तोर पर कई राजयों में स्कूलों को बंध किया गया है भारत में यह ग्रहन दिखाई नहीं देगा दरसल पूर्ण सूर्य ग्रहन सयुक्त राजय अमेरिका में दक्षिन में टेकसास से लेकर उत्तर पूर्व में में तक दिखाई देगा वही मियामी में आशिक ग्रहन होगा जिससे सूर्य की डिस्क का 46 भाग असपश्ट हो जाएगा सियेटल में चंद्रमा मुश्किल से सूर्य का लगभग 20 प्रतिशत भाग ही ढख पाएगा कहां कहां दिखेगा सूर्य ग्रहन मैक्सिको, सिनालोआ, नायरिट, डुरांगो और कोहुईला, यूएस के टेकसास, ओकलाहोमा, अरकांसस, वर्मोंट, न्यू हैम पशायर, मेन और कनाड़ा के ओंटारियो, क्यूबेक, न्यू ब्रंसविक, प्रिंस एड़वर्ड आइलेंड, नोवा स्कोटिया और न्यू फाउनलेंड में इसे अच्छे से देखा जा सकता है, एक्सपर्ट्स के मुताबिक सूर्य ग्रेहन की वजह से सौर एनरजी प्रोडक्शन को ज्यादा नुकसान पहुंचा सकती है, वहीं सयुक्त राजे अमेरिका में साथ साल से कम समय में दूसरा सूर्य ग्रेहन होगा अधिकारियों ने लोगों को ट्रैफिक जाम के प्रती आगाह किया है और यह सलाह भी दी है, वे सीधे सूर्य की ओर देखने से बचें क्योंकि इससे आपकी आंखों को नुकसान हो सकता है, इसके अलावा भारी भीर को लेकर भी काफी चिंताएं हैं क्योंकि इससे स्थानि संसादनों और आपातकालीन कर्मियों पर दबाव पर सकता है, इसलिए अमेरिका में इन स्कूलों ने पूर्ण सूर्य ग्रहन पर बंद रखने की घोशना की है, कभी अपनी खुली आंखों से ना देखें सूर्य ग्रहन, उस दिन सूर्य को देखने के लिए एक सोलर ग्रहन को देखने के लिए आपको काफी सावधानी की जरूरत है, आपको ग्रहन देखने के लिए चश्मा पहना या दूर्बीन में सौर्ट फिल्टर लगा कर देखना ज्यादा बेहतर होगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो कृपया वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेर करना ना भूले कमेंट में हर हर महादेव लिखे महादेव आपकी सभी मनोकामना पूर्ण करें